Hello my dear students, good morning and I welcome back to my YouTube channel Science in Depth. Okay, now I'm going to start new chapter of class 5th, that is light and shadow. ठीक है, अब हम लोग किस चीज़ के बारे में पढ़ेंगे इस चैप्टर में? लाइट और शैडो के बारे में पढ़ेंगे। तो before going to start I will tell you some story about it. ठीक है, इसके बारे में हम आपको कुछ स्टोरी बताने वाले हैं इस चैप्टर को पढ़ने के बाद, क्योंकि ये, ये जो बुक का नाम है ना Science In-Depth है, और ये बुक में क्या होता है ना कि कोई भी चैप्टर स्टार्ट करने से पहले स्टोरी दिए हुए होते हैं। ठीक है, अब स्टोरी से क्या होता है कि बच्चे, बच्चों को अच्छा लगता है, स्टोरी से समझ में आ जाता है कि हमको इस चैप्टर में क्या पढ़ना है। ठीक है डियर, तो चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं स्टोरी पढ़ना, उसके बाद फिर हम लोग चैप्टर पे जाएंगे। See, Amit Atulya were doing their homework in their room. Atul और, अ, अमित और अतुल्या अपना होमवर्क कर रहे थे अपने रूम में। ठीक है डियर, ध्यान से सुनेंगे। Suddenly the power supply was disrupted and it become all dark. अब अचानक क्या होता है ना कि जो लाइट उसके रूम में जल रहे थे क्या हो जाता है, डिसरप्टेड हो जाते हैं, बंद हो जाते हैं, चले जाते हैं। तो उससे क्या होता है कि उसका रूम जो होता है पूरी तरह से क्या हो जाता है, डार्क हो जाता है, अंधेरा हो जाता है। ठीक है, Amit immediately brought a torch and flashed it into the room. अब अमित क्या होता है ना, अमित क्या करता है, एक टॉर्च लाता है। ठीक है, टॉर्च लाने के बाद इसको फ्लैश करता है, जलाता है। ठीक है, जलाता है रूम में। Atulya notice that as Amit was approaching him his shadows was increasing in size. और जो अतुल्या है नोटिस किया कि जो उस पर टॉर्च जो जा रहे थे, ठीक है, जो टॉर्च जा रहा है, जैसे कि देखो यहाँ पे इस पे टॉर्च जला रहा है, तो ये क्या नोटिस करता है कि इधर पीछे वॉल है, वॉल में जैसे नज़दीक ला रहा है तो शैडो बड़ा हो रहा है, ठीक है, और दूर जा रहा है तो शैडो, शैडो छोटा हो रहा है। तो ये नोटिस करता है, ठीक है, अतुल्या ये नोटिस करता है ये लड़का, ठीक है बाबू। और नोटिस करने के बाद वो क्या करता है, Amit explain that the size of shadow depends on the distance between the object and source of light. और फिर ये, आ, उससे पूछता है कि ऐसा क्यों हो रहा है, तो ये जो है ना ये लड़का ये एक डिस्क्रिप्शन देता है, बताता है इसको कि जो साइज है ना शैडो का, जो साइज है, जो शैडो बनता है, हमारा परछाई जो बनता है, वो किस चीज़ पे डिपेंड करता है, जो सोर्स ऑफ लाइट जहाँ से लाइट आ रहा है और कितना डिस्टेंस है दोनों का बीच में, वो डिस्टेंस भी मैटर करता है। साइज में इंक्री-, इंक्रीज, इंक्रीज होता है और डिक्रीज होता है उसके। He further explain the when the object is near the source it blocks a lot of lights and big shadow is formed. ठीक है, और ये भी बताता है आगे में कि अगर कोई भी शैडो, कोई भी सोर्स ऑफ लाइट है, बगल में है कोई भी ऑब्जेक्ट का, यहाँ से लाइट निकल रहा है, ये बगल में है, तो ये बहुत सारा लाइट को ब्लॉक कर देता है और थोड़ा बहुत लाइट सिर्फ पास करने देता है। इसके कारण क्या होता है कि बड़ा सा शैडो फॉर्म्ड होता है, बड़ा सा शैडो बनता है। ठीक है डियर, And when the object is farther from the source of light shadow becomes smaller. और जब ऑब्जेक्ट है ऑब्जेक्ट से दूर रहेगा, कोई भी सोर्स ऑफ लाइट ऑब्जेक्ट से दूर रहेगा तो क्या होता है कि जो शैडो है स्मॉलर बनेगा, ठीक है, छोटा बनेगा। तो अब हम लोग इसको ये पढ़ लिए, यहाँ पे हमको शैडो के बारे में सिर्फ बताया, ठीक है। और ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट मतलब कंफ्यूज मत करना बाबू, ऑब्जेक्ट हम लोग कुछ भी चीज़ को बोल सकते हैं। आप लोग जिस मोबाइल से पढ़ रहे हो वो भी एक तरह का ऑब्जेक्ट है, ठीक है। ऑब्जेक्ट हम लोग कॉमन लैंग्वेज के लिए लेते हैं, सभी चीज़ के लिए। बुक, बुक किताब हम भी एक ऑब्जेक्ट है, घर में जितने अगल बगल चीज़ देख रहे हैं सबको ऑब्जेक्ट बोलते हैं, ठीक है। कितना नेम ले ले लेकर हम लोग बोलते रहेंगे, उसके जगह पे ऑब्जेक्ट आप बोल सकते हो। तो सो डोंट बी कंफ्यूज्ड। चलो अब हम चैप्टर पे अपने आते हैं। सो लाइट एंड शैडोज, ठीक है। Light is very important for all living beings, ये तो पता है आपको। लाइट जितने भी लिविंग बींग्स होते हैं, ठीक है, जितने भी लिविंग थिंग्स है सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। अब ये एक तरह का एनर्जी भी है, ठीक है, ये एक तरह का एनर्जी है, ठीक है, एनर्जी का फॉर्म है लाइट। हमको लाइट से हमको एनर्जी भी मिलता है। अगर लाइट नहीं होता, ठीक है, तो क्या होता, plants would not be able to grow in the absence of, in absence of plants animals humans would not get food, ठीक है। जो प्लांट्स होते हैं ना वो ग्रो नहीं कर पाते हैं, ठीक है, ग्रो नहीं कर पाते हैं प्लांट्स के एब्सेंट में, एनिमल्स के एब्सेंट में, ह्यूमंस के एब्सेंट में वुड नॉट गेट फूड। अब इन लोग को क्या है कि प्लांट्स जब ग्रो नहीं करेगा तो हम लोग को क्या होगा कि फूड नहीं मिलेगा, पता है ना, फूड हमको नहीं मिलेगा, ठीक है, एनिमल्स को नहीं मिल पाएगा, ह्यूमंस को भी नहीं मिलेगा। हम लोग ह्यूमंस हैं, एनिमल्स तो पता है, प्लांट्स, प्लांट्स के एब्सेंस में क्या है, हम लोग को खाना नहीं मिल पाएगा, ठीक है। हम लोग प्लांट्स से ही खाना लेते हैं, ठीक है, प्लांट्स और एनिमल्स से, ठीक है। तो हम लोग देख लिए कि प्लांट्स के एब्सेंस में एनिमल्स और ह्यूमंस को खाना नहीं मिल पाएगा, ठीक है। और लाइट के जल, लाइट के चलते प्लांट्स अपना, अपने आप को ग्रो नहीं कर पाएगा, ये तो पता है। तो लाइट कितना ज़रूरी है आपको पता ही है। A shadow is form when an object obstruct the path of light. Shadow कब बनता है? जब कोई ऑब्जेक्ट जो लाइट जहाँ से पास कर रहा है, लाइट जहाँ से पास कर रहा है, उस वो लाइट कोई भी ऑब्जेक्ट उसको रोक लेता है, तो फिर जाकर क्या होता है कि वो शैडो बनता है, ये तो पता है। और एक चीज़ और याद रखना, light always travel in a straight line. Light हमेशा जो है ना वो ट्रैवल करता है स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करता है, सीधा लाइन में जाता है, ऐसा नहीं कि टेढ़ा मेढ़ा जाएगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि वो टेढ़ा मेढ़ा, जैसे कि इधर से जा रहा है तो ऐसे हो जाएगा, इधर से जा रहा है तो ऐसे हो जाएगा, ये नहीं, लाइन में सीधा लाइन में ही वो ट्रैवल करेगा, ठीक है, एक लाइन में ट्रैवल करेगा, बेंड पाइप, बेंड पाइप के थ्रू, जैसे कि ये पाइप है हमारा, ठीक है, ये पाइप है, यहाँ पे हम लोग मोमबत्ती रख दिए, कैंडल रख देते हैं, और यहाँ से हम लोग देखेंगे तो लाइट आपको नहीं दिखेगा। इसलिए नहीं दिखेगा क्योंकि ये लाइट हमेशा always travel in a straight line, light हमेशा स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करता है, ठीक है डियर।
The light falling on that object can not reach the other side. जो लाइट कोई भी ऑब्जेक्ट पे गिर रहा है यहाँ पे तो दूसरे साइड तक नहीं पहुँच पाता है प्रॉपर वे से। सो द डार्क पैच, इसलिए जो दूसरे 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 पार्ट में जो डार्क पैच बनते हैं, ठीक है, जो डार्क पैच बनते हैं is formed in a particular region and we call it a shadow. अब एक, एक पार्टिकुलर रीजन में बना देता है कोई भी चीज़, जैसे कि यहाँ वॉल है, अगर कुछ भी चीज़ है तो वहाँ पे एक डार्क पेज बनेगा, उसी चीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं, शैडो बोलते हैं, ठीक है, उसी चीज़ को हम लोग शैडो बोलते हैं, ठीक है, क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग आ जाते हैं luminous and non luminous body पे। एक हमको कमेंट करके भी बोले हुए थे कि sir luminous and non luminous के बारे में बताइए, तो चलो देख लेते हैं लुमिनस होता क्या है और नॉन लुमिनस क्या होता है, ठीक है। तो सुन लोगे अच्छे से, सब क्लियर हो जाएगा। लुमिनस बॉडी हम उसको बोलते हैं, देखो हम ईजी लैंग्वेज में आपको ईजी ईजिली समझा देते हैं। लुमिनस बॉडी हम उसको बोलते हैं जो जिसके पास खुद का लाइट होता है, ठीक है, जिसके पास खुद का लाइट होता है। जैसे कि हमारे पास एग्जाम्पल कैसे है, सन एक लुमिनस बॉडी है, सन हमारा एक लुमिनस बॉडी है। क्यों? अब ये नेचुरल है, ठीक है, क्या है ये, नेचुरल है, प्राकृतिक देन है, हम लोग सन थोड़ी ना बनाए हैं। तो ये जो सन है हमारा, ये लुमिनस बॉडी है। क्यों इसको लुमिनस बॉडी बोलते हैं? क्योंकि इसके पास खुद का लाइट है, ठीक है, इसके पास खुद का लाइट है, ना कि हमसे लाइट लेकर ये देता है, ना रिफ्लेक्ट करता है, ठीक है। इसके पास खुद का लाइट होता है और ये जब निकलता है तो हम लोग इसको, इसका लाइट लेते हैं, लाइट भी देता है और हीट भी देता है, ठीक है। The luminous body is a source of light. और जो लुमिनस बॉडी होते हैं ना, लाइट, लाइट का सोर्स होते हैं, उसी के थ्रू हमको लाइट मिलता है, ठीक है, लुमिनस बॉडी के थ्रू। जैसे कि सन हो गया, स्टार्स भी हैं, ये सन और स्टार, स्टार्स जो रात में देखते हो वो भी क्या है, लुमिनस बॉडी है, क्योंकि उनका भी खुद का लाइट होता है। सन भी एक तरह का स्टार ही है, ठीक है। ये हमको बड़ा इसलिए दिखाई देता है क्योंकि ये अर्थ से थोड़ा नज़दीक है स्टार के मुकाबले, ठीक है, स्टार के मुकाबले सन से थोड़ा, ये अर्थ से थोड़ा नज़दीक है, इसलिए हमको बड़ा दिखाई देता है। ओके डियर, अब ये सन और स्टार्स नेचुरल हैं। एक फायर फ्लाई होता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, जो नहीं च-, के चलते रहता है रात के टाइम में आप देखोगे, ठीक है, जो उड़ते रहता है, वो जलते रहता है, भगजोगनी जैसा होता है, वो हमारा क्या है, वो भी नेचुरल है, वो भी नेचुरल लिविंग है, नेचुरल लिविंग है, ठीक है, वो भी नेचुरल चीज़ है, उनका भी नेचर के थ्रू आता है, उनके पास भी खुद का लाइट होता है, तो वो भी लुमिनस बॉडी है, ठीक है। अब घर में वगैरह बल्ब वगैरह जो जलाते हो, आपके घर में बल्ब है, ट्यूब लाइट है, लैंप है, टॉर्च है, ठीक है, कैंडल है, ये सब भी लुमिनस बॉडी है क्योंकि ये लाइट देता है हमको, ठीक है, ये सब भी लुमिनस बॉडी है क्योंकि ये लाइट देता है। क्लियर हो गया होगा आपको। और ये सब लाइट हमको देता है।
बट ये सब नेचुरल चीज़ नहीं है, ये सब मैन मेड मटेरियल है। मैन मेड मटेरियल क्यों बोलेंगे? क्योंकि ये हम लोग बना कर दे, बनाए हैं, ठीक है, ये हम लोग बनाए। और लुमिनस और नॉन लुमिनस बॉडी कहने का मतलब कि इसका जस्ट अपोजिट मान लो, जिसके पास खुद का लाइट नहीं होता है, जिसके पास खुद का लाइट नहीं होता है। जैसे कि आप लोग एग्जाम्पल में हम दिखा देते हैं, देखो ये फायर फ्लाई है, ये बल्ब है हमारा, कैंडल है, ठीक है। तो ये सब, ये सब हमारा, अ, क्या है, लुमिनस बॉडी हो गया। और नॉन लुमिनस बॉडी क्या है, बेंच हो गया, मून हो गया, ठीक है, पेन हो गया, टेबल चेयर हो गया, ये सब सब हमारा नॉन लुमिनस बॉडी, क्योंकि इनके पास लाइट नहीं होता है। अब आपको कन्फ्यूज़न लग रहा होगा कि सर चाँद में तो लाइट होता है, तो फिर कैसे आप बोल रहे हैं कि चाँद को, चाँद का ये लुमिनस बॉडी नहीं है, ठीक है। तो लुमिनस बॉडी इसलिए नहीं है कि चाँद क्या करता है ना कि अगर चाँद के पास खुद का लाइट होता ना तो हमको दिन में भी दिखाई देता है, ठीक है, दिन में भी दिखाई देता है। ये क्या करता है कि ये सन का लाइट लेता है, सन का लाइट लेगा और रिफ्लेक्ट करता है। हम लोग कैसे टेबल पे रात में अंधेरा रूम में आप टेबल रखे हुए हो और टेबल अगर कोई भी चमकता चीज़ कहीं देखोगे आप लोग, कोई चमकीला चीज़ है उस पर आप टॉर्च मारो तो क्या करेगा, लाइट रिफ्लेक्ट कर देगा चारों तरफ, करेगा ना। तो उसी तरह से ये जो है थोड़ा सा इसका जो, अ, मून का जो सरफेस है ना, थोड़ा ये चम-, चमकने वाला है, जिसके कारण क्या होता है ना कि ये लाइट जब इस पे लेता है तो अर्थ तक रिफ्लेक्ट करता है तो हमको दिखाई देता है। इसलिए चाँद का शेप देखोगे कभी इस तरह से दिखेगा तो कभी इस तरह से, कभी हाफ दिखेगा, क्योंकि जितना वो लाइट लेगा उतना ही ना हम देख पाएँगे बॉडी को। तो अब समझ जाओ luminous and non luminous body में क्या डिफरेंस है, आपको पता है। लुमिनस बॉडी उसको बोलते हैं जिसके पास खुद का लाइट होता है, नॉन लुमिनस उसको बोलते हैं जिसके पास खुद का लाइट नहीं होता। ढेर सारे एग्जाम्पल है, लाइट नहीं होता है उनका, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पे बढ़ते हैं, क्या बोल रहा है, materials and their behaviours toward light. Materials के बारे में पढ़ेंगे, उनका बिहेवियर लाइट्स के टुवर्ड्स में कैसा होता है, ठीक है। तो चलो हम लोग देखते हैं। ये तो आपको पता है लाइट्स हमेशा, अ, स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करता है, जिसको हम लोग लाइट रेज बोलते हैं। जैसे कि ये जो ट्रैवल कर रहा है लाइट का, तो इसको हम लोग रेज बोलते हैं, ठीक है। लाइट का जो रोशनी का, इससे जैसे कि जो भी रोशनी निकल रहा है तो ये हमेशा स्ट्रेट लाइन में ही निकलेगा, तो वो रेज होता है, ठीक है बाबू। Light continuous to travel in a straight line until it hits, uh, other object. ये लाइट हमेशा कंटिन्यूअस चलते रहता है, स्ट्रेट लाइन में ही रहता है, ठीक है। जब तक इस पर कोई, uh, ऑब्जेक्ट नहीं पड़ेगा तब तक ये हमेशा स्ट्रेट लाइन में, अब ऑब्जेक्ट पड़ गया तो ये रिफ्लेक्ट कर जाता है, ठीक है, ये रिफ्लेक्ट कर जाता है। इसको हम लोग रिफ्लेक्टेड रे बोलते हैं, ठीक है। इसको कौन सा रे बोलते हैं, रिफ्लेक्टेड रे बोलते हैं, जो रिफ्लेक्ट करता है, ठीक है। और देखो अगर लाइट कोई भी ऑब्जेक्ट पे गिरता है, जैसे कि ये कोई ऑब्जेक्ट है, लाइट यहाँ से आ रहा है, ठीक है, इस पे आ रहा है, या तो ये इससे रिफ्लेक्ट कर जाएगा, या तो इसके इससे पास कर जाएगा, ठीक है, या तो इसमें ऑब्जर्व कर लेगा। तीन चीज़ होता है, इसी में ऑब्जर्व करे। कोई कोई लाइट ऐसा होता है किसी पे हम लाइट दें तो ना रिफ्लेक्ट करता है ना कुछ करता है, वो हमको पता ही नहीं चलता है कि वो रिफ्लेक्ट करता है। जैसे कि आप, अ, कोई, अ, नॉर्मल, अ, कॉटन वगैरह पे दे दो, ठीक है, तो उससे लाइट रिफ्लेक्ट नहीं करता है, ठीक है, जल्दी लाइट रिफ्लेक्ट नहीं। लाइट रिफ्लेक्ट आप जैसे कि मिरर है तो मिरर में लाइट मारो तो उससे रिफ्लेक्ट कर जाएगा लाइट, ठीक है।
कोई कोई पूरी तरह से पास कर जाएगा, कोई कोई पूरी तरह से पास नहीं कर पाता है, ठीक है। कोई लाइट को पूरी तरह से ब्लॉक कर देता है, जैसे कि वॉल है हमारा, रूम बनाते हैं ना अलग अलग रूम, तो एक रूम है तो दूसरे रूम में, एक रूम में हम बल्ब जलाते हैं, दूसरे रूम में लाइट जाता है नहीं जाता है, क्योंकि वो लाइट को पूरी तरह से ब्लॉक कर देता है, ठीक है बाबू। नेक्स्ट पेज पे अब हम लोग चलते हैं। अब हम लोग तीन चीज़ के बारे में पढ़ेंगे। फर्स्ट हम लोग ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, और ओपेक ऑब्जेक्ट के बारे में पढ़ेंगे और ट्रांसलूसेंट ऑब्जेक्ट के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, ट्रांसलूसेंट ऑब्जेक्ट के बारे में पढ़ेंगे। तो चलो देखते हैं, पहले इसको हम लोग देख लेते हैं ये क्या है। This is because of object are made up of materials and different materials show the different behavior to towards lights, ठीक है। यहाँ पे इसलिए ऐसा होता है क्योंकि जो ऑब्जेक्ट होते हैं ना अलग-अलग मटेरियल से बने हुए होते हैं, ठीक है, अलग-अलग मटेरियल से बने हुए होते हैं, इसलिए लाइट्स के टूवर्ड्स में ये अलग तरह का बिहेवियर करते हैं। Based on the behaviour of the materials towards lights all object can be classified into three group categories, ठीक है। और उसी मटेरियल बिहेवियर के तौर पे और उसका मटेरियल्स के लाइट के टूवर्ड्स में उसका मटेरियल पे क्या किया गया है, तीन कैटेगरीज में इसको बांटा गया है, ठीक है, तीन कैटेगरीज में बांटा गया है। ट्रांसपेरेंट हो गया, ओपेक हो गया और ट्रांसलूसेंट हो गया। तो अब हम इसको इजी लैंग्वेज में हम समझा देते हैं, बुक के थ्रू नहीं जाएंगे, अदरवाइज़ ये लॉन्ग हो जाएगा, फिर वीडियो का मिनट मिनट्स भी ज़्यादा हो जाएगा और हम नहीं चाहते हैं कि बच्चे लोग को ज़्यादा इरिटेशन हो इतना लंबा वीडियो देखते हुए। न-, फिर भी वीडियो तो लंबा बन ही जाएगा, पूरा चैप्टर पढ़ा रहे हैं तो, बट फिर भी कोशिश करते हैं कि कम ही मिनट्स का हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो फर्स्ट में अब हम लोग देख, देखते हैं क्या ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट किसको बोलते हैं। ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट उसको बोलते हैं ना कि देखो ये ग्लास है आपके घर में, तो शीशा का ग्लास होगा ही, तो ये ग्लास ऐसा होता है कि शीशा मिरर, कोई कोई ऐसा ग्लास होता है कि जो कि लाइट यहाँ से दे रहे हो तो पूरी तरह से लाइट पास कर जाता है, पूरी तरह से लाइट पास कर जाता है, मतलब लाइट को ब्लॉक नहीं कर, करता है, रोकता नहीं है लाइट को, तो उसको हम लोग ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट बोलते हैं, ठीक है डियर। जैसे कि ट्रांसपेरेंट आप किसी को भी बोल सकते हो, आपका, आपके घर में ग्लास होगा, ये लगा हुआ होगा खिड़की के पास, तो खिड़की के पास किसी घर में देखो ग्लास ऐसा होता है कि पूरी तरह से इधर उधर आर पार देख सकते हैं, ठीक है, आर पार एकदम क्लियर वे से देख सकते हैं, कहीं कोई हल्का सा भी लाइट रोकता नहीं है, पूरी तरह से देख पाते हैं। तो उस त-, उस तरह ऑब्जेक्ट को हम लोग ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट बोलते हैं। जैसे कि ग्लास हो गया, शीशा हो गया, क्लीन वाटर हो गया, साफ पानी से भी आप देख सकते हो इधर उधर, ठीक है। इस तरह से एग्जाम्पल है आपका यहाँ पे। सेलोफेन पेपर हो गया, सेलोफेन भी पेपर एक आता है जो कि एकदम पूरी तरह से क्या रहता है, वो ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट रहता है, आप आर पार उससे दिखाई देता है, ठीक है। तो ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट समझ के अब चलो हम लोग ओपेक ऑब्जेक्ट की बात करते हैं। ओपेक ऑब्जेक्ट कहने का मतलब कि इसका जस्ट अपोजिट समझ लो, ठीक है, अपोजिट समझ लो कि लाइट को पूरी तरह से ब्लॉक कर देता है। जैसे कि हम आपके घर में दीवार है, ठीक है, वॉल है, वो सब क्या है, लाइट उस पर दोगे तो अभी हम जस्ट एग्जांपल बताए थे कि आपका एक रूम है, रूम में आप लाइट जलाते हो, दूसरे रूम में लाइट नहीं पहुंचता है। क्यों? क्योंकि आपका जो वॉल है ना वो ओपेक है, वो उसको हम लोग ओपेक ऑब्जेक्ट बोलते हैं, जो लाइट को आर पार ना कर सके उसको हम लोग ओपेक ऑब्जेक्ट बोलते हैं। हल्का सा भी लाइट को आर पार ना कर सके उसको हम लोग ओपेक ऑब्जेक्ट बोलते हैं। क्लियर हो गया। ओपेक ऑब्जेक्ट में ढेर सारे एग्जाम्पल है, वुड हो गया, लकड़ी हो गया, कार्डबोर्ड हो गया, मेटल हो गया, रॉक्स वगैरह हो गया, पत्थर हो गया, ये सब सारा एग्जाम्पल किस चीज़ का है, ओपेक ऑब्जेक्ट का। और ट्रांसलूसेंट ऑब्जेक्ट आप लोग बोतल देखे होंगे, ऐसा ऐसा बोतल आता है जो कि पूरी तरह से क्या क्लियर नहीं रहता है, धुंधला टाइप आपको दिखाई देता है उससे, ठीक है। हल्का हल्का लाइट पास करे, जब लाइट दोगे इसमें तो हल्का हल्का लाइट पास करे, पूरी तरह से क्लियर वैसे लाइट नहीं पास करता। आपके घर में विंडो का खिड़की देखोगे कि क्या होता है, पूरी तरह से कोई कोई नहीं चाहता है कि पूरा दिखाई they are पार, थोड़ा बहुत दिखाई दे, ठीक है, हल्का फुल्का लाइट पास करे, तो वो हमारा ट्रांसलूसेंट उसको बोलते हैं, जो हल्का फुल्का लाइट पास कर सके उसको हम लोग ट्रांसलूसेंट बोलते हैं। तो क्लियर हो गया है, ठीक है। उसमें फ्रोस्टेड ग्लास आ जाता है। फ्रोस्टेड ग्लास कहने का मतलब कि जो जिसमें लाइट हल्का सा पास करे। बटर पेपर आ जाता है, बटर पेपर एक आता है ना जिसमें जैसे कि आप ट्रांसलूसेंट ऑब्जेक्ट बनाना है ना तो आपका पेज लेना, ठीक है, आपका किताब है, उसमें हल्का सा ऑयल डाल देना, ठीक है, को एक पेज ले लेना किताब का या कॉपी का, उसमें ऑयल डाल दो। ऑयल डालने के बाद उसको देखना हल्का हल्का लाइट दिखाई देता है, वो ट्रांसपेरेंट हो जाता है, सॉरी ट्रांसलूसेंट हो जाता है। मतलब कि एक लाइन में समझ लो, ट्रांसपेरेंट उसको बोलेंगे जो कि क्लियर वे से लाइट को इधर से उधर पास कर सके, ओपेक ऑब्जेक्ट पूरी तरह से ब्लॉक कर दे लाइट को। ट्रांसलूसेंट ऑब्जेक्ट में क्या है कि हल्का फुल्का लाइट पास करे। कोल्ड ड्रिंक का बॉटल आप लोग पीते हो तो उसमें देखना पूरी तरह से आपको आँख धुंधला धुंधला टाइप दिखाई देगा, ठीक है, उसको हम लोग ट्रांसपेरेंट ट्रांसलूसेंट ऑब्जेक्ट बोलते हैं, ठीक है डियर। डर्टी वाटर, गंदा पानी भी ट्रांसलूसेंट ही होता है, जो कि हल्का फुल्का लाइट पास करे, पूरी तरह से नहीं, क्लियर नहीं दिखाई दे, ठीक है। अब चलो हम लोग शैडोज़ के बारे में पढ़ लेते हैं, शैडो क्या होता है, ठीक है। We know that the light travel in straight line, हमको पता है कि लाइट हमेशा स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करता है। When something block the paths of light it can not go through the around an object. अब कोई भी लाइट, जैसे कि यहाँ पे ये लाइट है, ये लाइट आ रहा है, ये ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट मतलब बुक है यहाँ पे, ठीक है, ये लाइट को ब्लॉक कर दिया तो इसका फिर नीचे में एक डार्क पेज बन जाता है जिसको हम लोग शैडो बोलते हैं, ठीक है। Since light can not get the area behind the object blocking it, the dark patch is formed, the dark patch is called the shadow. ये तो पता है कि जो फिर लाइट यहाँ से पास हो रहा है, ये लाइट इसको ब्लॉक कर दे रहा है ये किताब, और नीचे में डार्क पेज बन जा रहा है, उसी चीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं, और ये शैडो बोलते हैं। अब एक चीज़ याद रखना कि हमेशा ओपेक ऑब्जेक्ट कहने का मतलब कि पूरी तरह से लाइट को ब्लॉक कर देता है, उसी को हम लोग बोलते हैं ओपेक ऑब्जेक्ट। ओपेक ऑब्जेक्ट में क्या होता है ना कि लाइट शैडो एकदम क्लियर बनता है, ब्लैक डार्क बनता है, ठीक है, शैडो एकदम पूरी तरह से क्लियर बनेगा, ओपेक ऑब्जेक्ट में ही बनेगा शैडो, ठीक है। अब ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट ले लेंगे तो ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट तो लाइट तो पास कर देगा ना, लाइट को ब्लॉक नहीं करेगा तो फिर कैसे शैडो बनेगा, नहीं बनेगा, ठीक है।
Thus a shadow formed when the light is made fall on an opaque object, ठीक है। ओपेक ऑब्जेक्ट पे लाइट गिरता है तब जाकर शैडो बनता है। Translucent object allow only a part of light to through them, so they form a faint shadow, ठीक है। फैंट शैडो कहने का मतलब कि ये देखो हमारे इस तरह का ट्रांसपेरेंट ट्रांसलूसेंट ऑब्जेक्ट इसको हम बोलेंगे। ये ग्लास है जो हल्का फुल्का दिखाई दे रहा है, देखो इधर क्लियर दिखाई दे रहा है और इधर हल्का हल्का दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये जो हमारा है ट्रांसलूसेंट ऑब्जेक्ट है, और ट्रांसलूसेंट ऑब्जेक्ट में भी ये क्या बनता है, शैडो बनता है, बट पूरी तरह से नहीं बनेगा, आपको अच्छा शैडो नहीं बनेगा, मतलब पूरा क्लियर शैडो नहीं देगा ब्लैक कलर का, ठीक है। हल्का फुल्का उससे लाइट पास करता है, इसलिए आपको इसमें ट्रांसलूसेंट ऑब्जेक्ट में बन जाएगा शैडो और ट्रांस ये ओपेक ऑब्जेक्ट में बनेगा शैडो, ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट में नहीं बनेगा क्योंकि उससे लाइट पूरी तरह से पास कर जाता है, ठीक है। ओपेक ऑब्जेक्ट में सबसे अच्छा शैडो बनता है, ठीक है डियर। ओके, तो समझ में आ गया होगा इसके बारे में भी शैडो कैसे बनता है, कौन सा ऑब्जेक्ट में शैडो बनता है, ओपेक में और ट्रांसलूसेंट में बनता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या बोले, condition to form a shadow, वो कंडीशन जिसके थ्रू शैडो बनता है। In order to form a shadow we need a source of light. जो अगर शैडो बनाना है तो हमको क्या चाहिए, लाइट चाहिए, ठीक है, लाइट चाहिए, लाइट का सोर्स चाहिए आपका। उस कौन कौन सा ऑब्जेक्ट में बनता है, ओपेक में और ट्रांसलूसेंट ऑब्जेक्ट में क्या बनता है, शैडो बनता है। एनी सरफेस और स्क्रीन बिहाइंड द ऑब्जेक्ट, ठीक है, ऑब्जेक्ट के बिहाइंड में, जैसे कि यहाँ पे ऑब्जेक्ट रखा हुआ है कोई भी चीज़ और इसके इधर कोई भी चीज़ है तो यहाँ पे शैडो इसका बनेगा। लाइट अगर यहाँ से है तो ठीक है, लाइट यहाँ से दे रहे हैं सोर्स ऑफ लाइट, तो इसके जस्ट पीछे क्या होगा, शैडो बन जाएगा उसका, ठीक है डियर। अगर कोई प्रेजेंट नहीं रहेगा तो नहीं बनेगा, ठीक है, शैडो नहीं बनेगा। फीचर ऑफ शैडो, शैडो का फीचर्स क्या क्या है, चलो देखते हैं उसका खासियत क्या क्या है। A shadow has a following feature, इससे बहुत सारे फीचर्स भी हैं, जैसे कि shadow always formed in opposite side of the light source, और शैडो हमेशा उल्टा साइड में बनेगा, जिधर का लाइट रहेगा उसका जस्ट अपोजिट साइड में बनेगा, ये तो पता है। If a person is facing the light source, अगर पर्सन एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ दिया हुआ है कि अगर कोई भी पर्सन लाइट का सोर्स, जैसे कि ये आदमी है, ठीक है, यहाँ से लाइट जा रहा है, अगर ये इधर का लाइट फेस कर रहा है तो इसका जस्ट अपोजिट साइड में इसका क्या बनेगा, शैडो बन जाएगा, ठीक है, इसका अपोजिट साइड में शैडो बन जाएगा, ठीक है, लड़का रहे या लड़की रहे कोई भी रहे उसका अपोजिट साइड में ही शैडो बनेगा, ठीक है। And if the light source is behind him her the shadow will form in the front of the person, ठीक है। अगर उसका जैसे कि इसका पीछे से लाइट पड़ता है, फेस के पीछे से लाइट पड़ेगा बैक साइड की ओर से, तो उसका फिर आगे की ओर बनेगा लाइट शैडो। ये तो क्लियर है, ये तो पता ही आप लोग खुद से भी करके देख सकते हो ये चीज़, कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगी, घर में भी करके देख लेना टॉर्च जला के कैसे शैडो बनता है, किस तरह से बनेगा, ठीक है। Shadow does not provide any detail about the object. अब एक चीज़ और याद रखना, जो शैडो होता है ना, शैडो तो बन जाता है हमारा, ठीक है, शैडो तो आपका बन जाएगा, मगर शैडो के थ्रू क्या होता है कि आपको ये नहीं पता कर पाएंगे कि वो शैडो किसका है, ठीक है, वो शैडो किसका है, वो डिटेल नहीं देता है। शैडो जो बनता है हमको कोई भी चीज़ का डिटेल नहीं देता है कि किसका शैडो बन रहा है, क्या है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखना कि शैडो डिटेल किसी भी चीज़ का, कोई भी ऑब्जेक्ट का नहीं बताता है, वो सिर्फ आपको डार्क पेज दिखेगा ब्लैक कलर का, मगर ये नहीं पता चलेगा कि वो कौन सा क्या है, कौन सा ऑब्जेक्ट है, ठीक है। It only gives an idea about the shape of the object, सिर्फ ये आपको ऑब्जेक्ट का शेप देगा, ठीक है, ऑब्जेक्ट का शेप के बारे में आइडिया बताएगा कि वो किस शेप में है, ठीक है, कैसा है, गोला है, स्क्वायर में है, ठीक है, इस तरह से। Okay, shadow is always black, और शैडो हमेशा ब्लैक होता है। Whatever be colour of the object, object का कोई भी कलर हो, किसी भी तरह का कलर हो, रेड हो, येलो हो, ब्लैक हो, वाइट हो, तब भी वो शैडो हमारा जो बनेगा वो ब्लैक ही बनेगा। क्लियर है? सो डियर, हमारा लास्ट पेज पे आ चुके हैं। अब हमारा जो चैप्टर का है लास्ट होने वाला है। अब ये हमारा लास्ट में देख लेते हैं क्या क्या है। The size of the shadow depends on the distance of the source of light. Starting में हम आपको बताया था कि जो शैडो का जो साइज होता है वो लाइट के लाइट पे डिपेंड करता है, सोर्स ऑफ लाइट पे डिपेंड करता है, कितना दूर से आ रहा है और कितना नज़दीक से आ रहा है, उसके हिसाब से हमको पता चलता है। It also depend on the distance between the object and the surface which is on which it is form, ठीक है। अब ये इस पे भी डिपेंड करता है ऑब्जेक्ट और ये इस पे भी डिपेंड करता है कि distance between object and surface, जो सरफेस का डिस्टेंस है और ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस है उस पे भी डिपेंड करता है ये, ठीक ना। ये, ये ऑब्जेक्ट है, ये सरफेस है हमारा, तो ये इसका भी डिस्टेंस पे भी ऑब्जेक्ट इस पे भी डिपेंड करता है कि कितना डिस्टेंस है, ठीक है डियर। हम्म। तो if the source of light is closer to the object, अगर लाइट का जो सोर्स है ऑब्जेक्ट के नज़दीक में है तो हमारा क्या होगा, शैडो बड़ा बनेगा, ठीक है। Compare to the shadow by the form light source which is far from the object. और अगर हम लोग कंपेयर करते हैं शैडो को कि जो कि जो दूर, जो लाइट का सोर्स है, यहाँ से जो लाइट आ रहा है, जो जितना दूर है ऑब्जेक्ट के जितना दूर है उस पे भी डिपेंड करता है कि कितना दूर है लाइट, ठीक है। सो, तो यहाँ से ये हमको पता चल रहा है कि इसीलिए क्या होता है ना कि सुबह और शाम में, मॉर्निंग और इवनिंग में जो हमारा शैडो होता है लंबा बनता है as the compare to the noon, ठीक है। दोपहर में अगर हम कंपेयर करते हैं तो, क्योंकि जो सन का जो सन का जो लाइट है स्टार्टिंग में जब ये सुबह में निकलता है तो थोड़ा सा अर्थ के नज़दीक रहता है, इट मीन्स कि ये सामने रहता है तो फिर उसके बाद जब दोपहर में जाता है तो ऊपर हेड के ऊपर चला जाता है तो हेड के ऊपर जाएगा तो उसके हिसाब से जब हेड के ऊपर से लाइट आएगा तो हमारा शैडो उतना नहीं बन पाएगा जितना लॉन्ग ये बना था। जितना डिस्टेंस में है सन उतना ही डिस्टेंस में है ऑलरेडी। बट क्या होता है ना कि जैसे कि अगर हम इसको बात करते हैं कि ये सुबह में रहेगा तो इसका लाइट जितना कवर रहेगा, एक एग्जांपल देखो, यहाँ पे लाइट आ रहा है इधर से, ठीक है, तो ये पूरी तरह से लाइट ब्लॉक कर रहा है, अच्छे से लाइट को ब्लॉक कर रहा है, इसलिए हमारा ये जो शैडो है मॉर्निंग में लॉन्ग बनेगा, ठीक है, और दोपहर में लाइट ऊपर से गिरेगा तो इसके कारण क्या होता है कि शैडो हमारा इस तरह से छोटा बनता है, ठीक है। तो इवनिंग और मॉर्निंग में जो लाइट शैडो होता है लंबा बनता है। तो डियर हमारा चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अगर अच्छे से समझ में आया होगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर और भी कोई चैप्टर पढ़ना है तो आप कमेंट सेक्शन में आप लिख कर बताइए कि सर हमको ये चैप्टर पढ़ना है, ठीक है dear, I will explain that chapter also. Okay, so bye. ये आपका की टर्म्स है, की टर्म्स को भी देख सकते हो आप, लिख सकते हो इसको, ठीक है। So bye, take care all of you.